नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे माखनलाल चतुर्वेदी राष्ट्रीय पत्रकारिता संस्थान में आप ऑनलाइन आवेदन कैसे कर सकते हो, मेरिट का आधार कैसे रहेगा। दोस्तों आज जो मैं आपको फॉर्म भरना बताऊंगा वो जो है सिर्फ एक डेमो के रूप में है, तो आप उसकी सेम प्रविष्टियाँ दर्ज मत करिएगा। आपका जो आपके डॉक्यूमेंट रहेंगे उनके हिसाब से आप प्रविष्टियाँ दर्ज करिएगा। दोस्तों सिर्फ एक आपको जो है आसानी के लिए वीडियो बनाई जा रही है। उसके बाद मैं बात करूँ मेरिट पे, तो आपका जो यूजी पे एडमिशन होगा वो आपका जो है अगर इंटरमीडिएट आप पास हैं तो इंटरमीडिएट के प्राप्तांक या परसेंटेज के आधार पर आपकी मेरिट बनेगी। अगर आप जो है इंटरमीडिएट पास नहीं है, आपका रिजल्ट रुका हुआ है, तो आपको जो है टेंथ और इलेवेंथ के नंबर के हिसाब से आपकी जो मेरिट बनेगी। यही सेम प्रोसेस आपका पीजी में भी रहेगा। पीजी में आपको जो है पीजी कोर्स में आपका जो है इंटरमीडिएट और graduation first year second year के आधार पर मेरिट बनेगी। अगर आप जो है ग्रेजुएशन पास हैं तो आपके आपका जो ग्रेजुएशन में परसेंटेज या मार्क्स रहेगा उसके हिसाब से मेरिट बनेगी। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको ये बताते हैं कि आप, आप जो है किस प्रकार से आवेदन कर सकते हैं। आप अपने कंप्यूटर में क्रोम ब्राउज़र को ओपन करिएगा, वहां पर आपको जो है गूगल सर्च में MCU भोपाल लिखकर सर्च करना है। जब आप MCU भोपाल लिखकर सर्च करेंगे तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा और आपको जो है सबसे ऊपर वाले पर क्लिक कर देना है, जो आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर ले जाएगा। देखिए आप ऑफिशियल वेबसाइट पर आ चुके हैं। तो यहाँ से आपको जो है जो ये प्रवेश विवरणिका दिख रही है इसको आपको पढ़ना है और इसको पढ़ने के बाद आप इसको ऊपर से कट कर सकते हैं। और लास्ट डेट आप देख लीजिए इकतीस जुलाई 2020 है। इसके साथ ही आपको यहाँ पर कट करना है और इसके बाद आपको जो है नीचे आना है। आप जो है how to apply Hindi या इंग्लिश में इसको पढ़ लीजिएगा नोटिफिकेशन को। इसके बाद आपको अप्लाई ऑनलाइन पर क्लिक करना है और उसके बाद आपको जो है सबसे फर्स्ट वाले ऑप्शन पे अप्लाई फॉर एडमिशन सेशन 2020-21 पर क्लिक करना है और अप्लाई पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको जो है अपना कैंपस चूज़ करना है। इसके साथ ही आपको जो है जो आप कोर्स करना चाहते हैं वो यूजी या पीजी, इसके बाद आपको कोर्स चुनना है। तो देखिए फिर आपको अपना नाम लिखना है और मैं आपको यहाँ पर सिर्फ डेमो के रूप में फॉर्म भरना बता रहा हूँ। आप जो है ट्वेल्थ मार्कशीट के हिसाब से अपना नाम लिखिएगा और सेम ऐसा फॉर्म आपको नहीं भरना, मैं सिर्फ आपको डेमो के लिए बता रहा हूँ ताकि आपको जो है थोड़ी आसानी हो सके कि फॉर्म कैसे फिल किया जाए। तो नाम भरिएगा, उसके बाद आपको जो है अपना डेट ऑफ बर्थ भरना है और इसके बाद आपको अपनी कैटेगरी चूज करनी है। उसके साथ ही आपको जो है आपके फादर्स का नाम भरना है और जब आप फादर का नाम जो है सारे जो आप जो है एंट्री करेंगे उसको बहुत ध्यानपूर्वक करिएगा। डोमिसाइल अगर आप एमपी के हैं तो यस करिए, नहीं तो नो करिए। अगर नो करते हैं तो आप किस प्रदेश से संबंधित है उसको जो है आपको चुनना पड़ होगा।
हैंडीकैप है या आर्मी डिपेंडेंट है तो उसको चुनना होगा। और अगर आप नहीं हैं तो इसको नॉन नहीं है तो आप इसको नॉन पे छोड़ दीजिएगा। इसके बाद आप जो है रूरल या अर्बन किससे संबंधित है, ग्रामीण या शहरी, उसको चुन लीजिएगा। इसके बाद आपको अपना एड्रेस फिल करना है। एड्रेस आप जो है अपना आधार कार्ड के हिसाब से फिल कर दीजिएगा, जो आपके आधार कार्ड में एड्रेस होगा। और आपको अपना विलेज का नाम लिखना है। इसके बाद आपको अपना पोस्ट ऑफिस का नाम भरना होगा।
और इसके बाद आपको जो है अपना तहसील का नाम भरना है और फिर उसके बाद आपको अपना ज़िला चुनना है जिस ज़िले के आप निवासी हैं। और इसके बाद आपको अपना स्टेट चुनना है और अपना पिन कोड भर देना है। पिन कोड को आप जो है ध्यानपूर्वक भरिएगा। और इसके साथ ही जो है अब हम नीचे चलते हैं और आपको बताते हैं कि आप जो है मोबाइल नंबर को फिल करिएगा। और मोबाइल नंबर जो है आपका दस अंकों का होना चाहिए, इसको भी आप ध्यानपूर्वक भर लीजिएगा। और इसके बाद आप जो है अपना ईमेल आईडी फिल करिएगा, जो आपका ईमेल आईडी एक्टिव हो और जिसका आपको पासवर्ड वगैरह पता हो तो आप अपना ईमेल आईडी फिल कर लीजिएगा। दोस्तों फॉर्म आपका ये डेमो है तो डेमो के हिसाब से आपको बताने के लिए भरा जा रहा है, तो आप सेम ऐसा मत भरिएगा, आप अपने अनुसार आपकी अपनी प्रविष्टियाँ जो है एंट्री करिएगा। और देखिए यहाँ पे आपको जो है अपना एजुकेशनल डिटेल भरना है तो आपका जो हाई स्कूल का बोर्ड है, यूपी बोर्ड, उससे जो भी बोर्ड हो वो संबंधित बोर्ड भरिएगा। इसके बाद रोल नंबर फिल करिएगा, फिर आप किस ईयर में पास हैं उसको चुनिएगा। इसके बाद आपका टोटल मार्क्स क्या है उसको चुन लीजिएगा। और टोटल मार्क्स चुनने के बाद जो है आप कितने नंबर पाए हुए हैं उसको भी भर लीजिएगा, मार्क ऑब्टेन। और आपका जो है रिजल्ट अवेटेड तो नहीं होगा क्योंकि आप पास हैं। और इसके बाद इलेवेंथ का डिटेल आपको फिल करना है, उसका रोल नंबर या एनरोलमेंट नंबर जो भी हो आप फिल कर दीजिएगा। और ईयर ऑफ पासिंग, कब आप पास हुए हैं और टोटल मार्क्स कितना था आपका जो है उसको फिल कर दीजिएगा और कितने नंबर आप जो है इलेवेंथ में पाए हैं। तो इसको फिल करने के बाद आपका जो है आपको इंटर लेवल पे अगर आपका जो है रिजल्ट अवेटेड है या आपको जो है बोर्ड और रोल नंबर पता है तो आप भर सकते हैं, नहीं तो रिजल्ट अवेटेड पे क्लिक कर दीजिएगा, तो वहाँ पे आपको जो है एंट्री नहीं भरनी होगी। इसके बाद आपको फ़ोटो और साइन वो करना है तो आपको मैं बता देता हूँ, फ़ोटो सिग्नेचर के साथ रहे अन्यथा फॉर्म रद्द हो जाएगा तो जिम्मेदारी आपकी होगी। तो ध्यान दीजिएगा, देखिए जैसा सैंपल दिया है वैसा मैं आपको यहाँ पर सिर्फ फ़ोटो अपलोड करके दिखाऊंगा, लेकिन आप आपको जो है फ़ोटो के नीचे साइन भी होना चाहिए आपका, नहीं तो आपका फॉर्म हो जाएगा। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, बहुत ही ज़रूरी चीज़ है ये कि फ़ोटो के नीचे आपका साइन होना चाहिए। आप स्कैन करिएगा ब्लैक पेन से साइन करके और उसको अपलोड करिएगा। और इसके साथ ही जो है आप जो है काउंसलिंग के समय में क्या-क्या जो है आप मार्कशीट वगैरह दे सकते हैं उसको जो है आप चुन लीजिएगा। इसके बाद आपको जो है कैप्चा फिल करके आगे बढ़ना है। और जैसे ही आप आगे बढ़ेंगे तो आप देखेंगे कि आप जब आप कैप्चा फिल करके फॉर्म को सबमिट करेंगे तो आपका जो है फॉर्म सबमिट हो जाएगा और आपको एक जो है फॉर्म नंबर और जो है रजिस्ट्रेशन नंबर प्राप्त होगा। आप इसको कहीं पर नोट कर लीजिएगा।
इसके बाद आपको जो है फ़ीस पेमेंट करने के लिए नीचे कहेगा तो आप जो है वहाँ से प्रिंट फॉर्म कर सकते हैं या फीस पेमेंट करके जो है आपकी जो आपका जो प्रिंट फॉर्म रहेगा उसको आप जो है प्रिंट करके या किसी जो है पीडीएफ फॉर्म में उसको जो है सेव करके रख लीजिएगा दोस्तों। अगर आपको कोई और समस्या हो तो आप जो है कमेंट बॉक्स करके कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा, उसमें आपकी जो है पूरी सहायता की जाएगी। तो वीडियो अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना नहीं भूलें।